मेरे प्यारे देशवासियो, हमारा भारत कई अनेक असाधारण प्रतिभाओं से संपन्न है, जिनका कृतित्व दूसरों को भी कुछ करने के लिए प्रेरित करता है। ऐसे ही एक व्यक्ति हैं तेलंगाना के डॉक्टर कुरेला Vittalacharya जी। उनकी उम्र 84 साल है। Vittalacharya जी इसकी मिसाल है कि जब बात अपने सपने पूरे करने की हो तो उम्र कोई मायने नहीं रखती। साथियो, Vittalacharya जी की बचपन से एक इच्छा थी कि वो एक बड़ी सी library खोलें। देश तब गुलाम था। कुछ परिस्थितियाँ ऐसी थी कि बचपन का वो सपना तब सपना ही रह गया। समय के साथ Vittalacharya जी लेक्चरर बने, तेलुगु भाषा का गहन अध्ययन किया और उसी में कई सारी रचनाओं का सृजन भी किया। 6-7 साल पहले वो एक बार फिर अपना सपना पूरा करने में जुटे। उन्होंने खुद की किताबों से library की शुरुआत की, अपने जीवन भर की कमाई इसमें लगा दी। धीरेधीरे लोग इससे जुड़ते चले गए और योगदान करते गए। यदाद्री भुवनागिरी जिले के रमन्नापेट मंडल की इस library में करीब 2 लाख पुस्तकें हैं। Vittalacharya जी कहते हैं कि पढ़ाई को लेकर उन्हें जिन मुश्किलों का सामना करना पड़ा, वो किसी और को न करना पड़े। उन्हें आज ये देखकर बहुत अच्छा लगता है कि बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स को इसका लाभ मिल रहा है। उनके प्रयासों से प्रेरित होकर कई दूसरे गाँवों के लोग भी library बनाने में जुटे हैं।